स्टार प्लस के यूट्यूब पेज पर आने के लिए आप सब का धन्यवाद अपने फेवर्ट चोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें स्टार प्लस के यूट्यूब पेज को और हिट दे बेल आइकन तुम्हारे पास मुष्पूर भरोसा करने के अलवा और कोई रास्ता नहीं है रूबी सोच लो चलायन बनके जिंदगी काटनी है यो महाशक्तिशाली एक आयन बनके सोचो रूबी जैसे ही तुम्हारे बाल काले हो जाएंगे तुम और तुम्हारी पूरी फैमिली हमेशा हमेशा के लिए इस घर में रह जाओगे फिर तुम एक चलायन बन जाओगी कुछ भी करके एक आयन नहीं बन पाओगी क्या तुम हमेशा के लिए दूसरों पर पलने वाली इत छलायन बद्गे रहना चाहती हो। अपने बालों को पालाओने से रोक लो, रूबी। अज़, अगर हम सब मर करें, तो मुल्ना का क्या होगा? हमें कुछ नहीं होगा, पिया. है वादा करता हूँ. किसी को कुछ नहीं होने दूगा. तुम तेर मैं का, कवार्पिया, कुछ नहीं होगा हमें. तुम अपना इले नहीं होगा ह। ह। अब कोई फाइदा रही, थोड़ी देर में मैं इतनी पावफुल हो जाओंगी कि इस पॉईजन का कोई असर नहीं होगा तुम सब ने बेकार में इसे पी लिया दुए और तुम लोगों को रेलाइज होगा कि तुम लोगों ने बेकार में ही अपनी चान दे दी अगर तुम उचसे वादा करती हो कि तुम मेरे परिवार को जिन्दा छोड़ दोगी तुम मैं तुम्हारे साथे क सौधा करना चाहती हूँ सौधा? तुम्हारे पास मुझे देने के लिए है ही क्या? एक आयन की चोटी मोहना के मर जाने के बाद मैंने उसकी चोटी उठा ली थी अपने परिवार को बचाने के लिए मैं तुम्हें एक आयन की चोटी देने के लिए तयार हूँ मैं तुम्हें एक आयन बना सकती हू रूभी एक तैविक एक टायन को एक आयन बनाएगी मैंने बताया ना रूभी मोहना के मरने के बाद मैंने वो चोटी ले ली थी मैंने उस चोटी को हर बुरी शक्ती से दू रखा था अपने परिवार की जान बचाने के लिए मैं तुम्हें वो चोटी देने के लिए तयार हूँ रूभी मैं तुम्हारा भरोसा क्यूं करूँ हो सकता है ये तुम्हारी कोई नई चाल हो तैसे दी थोड़ी देर में मैं और मेरी फैमिली इस घर के पर्मिनिन मेंबर्स बन जाएगे ज़से मेरे पास तुमसे सोधा करने क्या लवा और कोई दूसरा रस्ता नहीं है यसे ही तुम्हारे पास मुषपर भरोसा करने के अलवा और कोई रास्ता नहीं है रूभी सोच लो चलायन बनके जिंदगी काटनी है यो महाशक्तिशाली एक आयन बनके सोचो रूभी जैसे ही तुम्हारे बाल काले हो जाएगे तुम्हारे पूरी फैमिली हमेशा हमेशा के लिए इस घर में रह जाओगी फिर तुम एक छलायन बन जाओगी कुछ भी करके एक आयन नहीं बन पाओगी क्या तुम हमेशा के लिए तूसरों पर पलने वाली एक छलायन बनके रहना चाहती हो अपने बालों को काला होने से रोख लो रूभी और अरंज के उपर से उतर जाओ जैसे ही तुम नीचे उतरोगी बाकी सारी छलायने गायब हो जाएंगी उसके बाद तुम एक आयन बन सकती हो रूभी पर मैं अपनी फैमिली के साथ ऐसा क्यू करूँगी उनकी जान की तुष्मन क्यू बनूँगी क्योंकि तुम एक डायन हो, रूभी डायन के सिर्फ पाओं ही नहीं, नियत भी उल्टी होती है डायन सिर्फ अपनी सगी होती है, रूभी एक डायन की तरह सोचो जब तक तुमारा परिवार तुमारे काम आ रहा था तुमारा परिवार था अब जब तुम्हें हांगी बढ़ने से रोक रहा है बोज है, उतार फैको इस बोज को अपने बालों को काला होने से रोख ले रूभी सोदा मेरा है मर्जी तुमारी अपने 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 इसहाँ पार्ण प्राण नाकी दियुकिdır फिरा स्वाम पार अशार प्राइब प्राण पार प्राण कि मैं शगर लिप्स के ऊपर से तब तक नहीं उतरूंगी जब तक तुम मुझे एक आयन की चोटी नहीं दिखा देती है और हां, रलायन से छल करने का सोचना भी ना जाए चोटी कहां है पिया? मेरे साथ आओ पंडिजी स्थरफ पंडिजी स्थरफ पंडिजी स्थरफ कहीं भी नहीं दिख रहे है बाग कहां गई होगी वो वसे यहीं होना चाही है जो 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 इना झाल जोटी, जोटी कहां गई, मैंने तो इसी में रखी थी पिया, मैंने कहा था ना कोई चला की नहीं तो भी मैंने कोई चला की नहीं किये मैंने सही में जोटी इसी में रखी थी तो फिर जोटी कहां गई what the hell Ansh, मुझे हागे ले चलो इसके अंदर कोई भी डायन प्रवेश नहीं कर सकती अपने इस मिनी चीजबर्गर से कहो के चोटी मेरे हवाले कर दे चोटी मुझे ते दो चोटी दे मुझे रूबी, अगर तुम बच्चे पर चलोगी तो मुन्ना तुमें चोटी कभी नहीं देदा बच्चे को प्यास से हंदल किया जाता है चोटी देदा फाइनली ये चोटी मुझे मिल गई अब में एक आयन बन जाओ के पेखा मैंने कहा था ना अकर तुम मुनने को गुस्सा दिना उगी तो यही होगा अब भी देर नहीं है चोटी पूरी तरह से जली नहीं है तुम अब भी एकायन बन सकती हो तुम अब भी एकायन बन सकती हो एक गोकनट तो हैंड करनेड दिकला पिया चोटी लेके लिविंग रूम में आओ और हाँ इस मिनी चीसबरगर को मतलाना चलो आज़ स्टाप्लस के ऐसे ही और बहतरी लम्हे देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चानल को